नेक्स्ट एपिसोड के लिए 100 लाइक्स का टारगेट है। अगर आप नेक्स्ट एपिसोड सुनना चाहते हैं तो इस वीडियो पर 100 लाइक्स का टारगेट कंप्लीट करवा दीजिएगा। जैसे ही इस वीडियो पर 100 लाइक्स कंप्लीट हो जाएगा, आपको नेक्स्ट एपिसोड मिल जाएगा।
कुशांक ने जब तीनों के चेहरे के भाव को देखा, वह अचानक उन तीनों की तरफ देखते हुए बोला, अब बोलोगे भी कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे थे? तभी शोभित ने कहा, भाई वह हम तो ये जानने के लिए आए थे कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, अगर है तो बता दीजिए, हम आपके लिए लेकर आ जाएंगे। शोभित की बातों को सुनते ही कुशांक अपने एक हाथ को दरवाजे से टीका हुए बोला, हाँ जरूर है प्रिवेसी की जो तुम तीनों के होते हुए मुझे मिलने वाली तो है नहीं, तो सोच रहा हूँ कि तुम तीनों को वापस बैंकॉक भेज दो। कुशांक की बातों को सुनते ही तीनों एक दूसरे के तरफ हैरानी भरी निगाहों से देखने लगे, जिसे देखते ही अचानक सारांश ने कहा, अरे भाई हम तो बस ऐसे ही यहाँ पर आए थे, आप तो हमारी बातों को सीरियसली ले रहे हैं, आप अपना काम कीजिए, हम आपसे बाद में बात करेंगे। इतना कहने के बाद भी तीनों दरवाजे पर ही खड़े होकर कुशांक को देख रहे थे, जिसे देखकर कुशांक ने तिरछी निगाहों से उन तीनों को देखते हुए कहा, बिना पूछ वाले बंदर की तरह उछालना बंद करो और यहाँ से निकले, अगर नहीं निकले तो फिर मैं तुम तीनों को जहन्नुम भेज दूंगा। कुशांक की बात सुनते ही तीनों वहां से रफू चक्कर हो गए। उन तीनों को वहां से जाता हुआ देख कुशांक मुंह बनाते हुए दरवाजा बंद करके कमरे में वापस आया। कमरे में वापस आने के बाद जब कुशांक ने शिवानी को देखा तो वह कुछ बोलता उससे पहले ही शिवानी ने कुशांक से पूछा, कौन था बाहर जिसके साथ तुम बातें कर रहे थे? शिवानी के सवाल को सुनते ही कुशांक ने कहा, गांधी जी के तीन बंदर रास्ता भूल गए थे तो बस उन्हें रास्ता बता रहा था। इतना कहने के बाद कुशांक फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में चला गया, जिसे देखकर और कुछ की बातों को सुनकर शिवानी कंफ्यूज होकर कुशांक को देखने लगी। कुछ देर बाद कुशांक वापस कमरे में आ गया और कमरे में आने के बाद वह शिवानी को देखने लगा। जैसे ही कुशांक ने शिवानी को देखा वैसे ही वह टॉवल को सोफे पर फेंकते हुए शिवानी के पास जाने लगा। जैसे ही शिवानी ने कुशांक को अपने करीब देखा वैसे ही वह कुशांक की तरफ देखते हुए बोली, क्या तुम्हें कुछ बोलना है? शिवानी के सवाल का जवाब देते हुए कुशांक ने कहा, तुम्हें पता है ना कि आज क्या है, फिर भी तुम मुझसे पूछ रही हो। कुशांक के सवाल को सुनते ही शिवानी ने कहा, हाँ मुझे अच्छे से पता है कि आज हमारी फर्स्ट नाइट है, लेकिन इससे पहले कि तुम फर्स्ट नाइट पर और आगे बढ़ो मुझे मेरा गिफ्ट दे दो, और अगर गिफ्ट नहीं तो कुछ और भी नहीं। शिवानी की बातों को सुनते ही कुशांक शिवानी के तरफ मुंह बनाकर देखने लगा, जिसे देखने के बाद भी शिवानी हाथ फैलाकर खड़ी थी, जिसे देख कुशांक ने कहा, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर नहीं आया हूँ, इसलिए मेरे पास कोई गिफ्ट नहीं है। कुशांक की बातों को सुन शिवानी ने कहा, तो फिर रहने दो। इतना कहते हैं शिवानी बेड पर आराम से सोने की कोशिश करने लगी, जिसे देखकर कुशांक ने मुंह बनाते हुए कहा, तुम हमारे इतने स्पेशल दिन को ऐसे खराब कैसे कर सकती हो? तुम्हें गिफ्ट चाहिए ना, ठीक है मैं तुम्हें गिफ्ट दूंगा, पर हाँ मैं तुम्हें हमारे स्पेशल दिन को खराब करने नहीं दूंगा। गिफ्ट का नाम सुनते ही शिवानी तुरंत बेड पर आराम से बैठ गई और बैठने के बाद किसी छोटी बच्ची की तरह गिफ्ट के लिए हाथ फैला रही थी।
जिसे देखकर ना चाहते हुए भी कुशांक के चेहरे पर एक मुस्कान आगे फिर वह अपने पॉकेट से एक ब्लैक कार्ड निकलते हुए शिवानी को दे दिया, जिसे देखकर शिवानी काफ़ी ज़्यादा खुश हो गई। शिवानी को खुश देखने के बाद कुशांक ने शिवानी के फोरहेड पर किस करते हुए कहा, तुम्हें जो खरीदना है तुम खरीद लेना, आज के बाद से यह कार्ड तुम्हारा है, मुझे नहीं पता कितने पैसे हैं पर बहुत पैसे हैं, ये बात मुझे पता है। कुशांक की बातों को सुनने के बाद शिवानी काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे और वह खुश होने के बाद कुशांक को गले लगा लेती है। फिर अचानक ही कुशांक शिवानी के थोड़ा सा करीब जाने लगा, जिसे देख शिवानी काफ़ी ज़्यादा शर्मा रही थी। तभी अचानक कुशांक ने शिवानी के होठों पर अपने होंठ रख दिए। शिवानी ने कुशांक को रोक नहीं, वह भी कुशांक के किस का जवाब देने लगी। होठों पर किस करने के साथ साथ कुशांक शिवानी के गले पर भी किस कर रहा था और वह किस करने के साथ साथ बाइट भी कर रहा था। कुछ ही देर में दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक हो गए। दोनों एक दूसरे के प्यार में पूरी तरह से खो चुके थे। ऐसा लग रहा था जैसे दोनों किसी और ही दुनिया में पहुंच गए। दोनों के खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। नेक्स्ट मॉर्निंग कुशांक की आंखें तब खुली जब कुशांक का फ़ोन बजने लगा। जैसे ही कुशांक को एहसास हुआ कि उसका फ़ोन बज रहा है, वह वैसे ही फ़ोन उठाते हुए बोला, अगर इंपॉर्टेंट बात है तो भी मुझे इस वक्त परेशान मत करो। कुशांक की बातों को सुनते ही फ़ोन के दूसरी तरफ से कुशांक के असिस्टेंट की आवाज़ आई, सर आज आपकी नौ बजे की इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, आप भूल तो नहीं गए ना? असिस्टेंट की बातों को सुनते ही कुशांत अपने फ़ोन पर टाइम देखने लगा। जैसे ही कुशांक ने देखा कि अभी सिर्फ आठ ही बचे हैं तो वह अपने असिस्टेंट से बोला, नहीं बोला मैं पहुंच जाऊंगा, अब मुझे परेशान मत करो। इतना कहते ही वह अपने फ़ोन को साइड पर रख देता है। तभी उसकी नज़र शिवानी पर पड़ी जो किसी छोटे बच्चों की तरह सो रही थी, जिसे देखने के बाद वह शिवानी के चेहरे पर आए बालों को उसके कानों के पीछे करने लगा। फिर वह शिवानी के मासूम से चेहरे को निहारने लगा। तभी कुशांक की नज़र फर्श पर गई। फर्श को देखते ही कुशांक एक गहरी सांस लेने लगा, क्योंकि फर्श की हालत कुछ ज़्यादा ही खराब लग रही थी। फर्श पर दोनों के कपड़े बिखरे हुए थे। उन कपड़ों को देखने के बाद कुशांक शिवानी के साथ बिताए हुए हर एक लम्हे को याद करने लगा और याद करने हुए उसके होठों पर एक मुस्कान आ गई। फिर वह दोबारा शिवानी के तरफ देखने लगा। तभी शिवानी अचानक आंखें खोलकर कुशांक को देखने लगी, जिसे देखकर कुशांक डर के मारे बेड के साइड पर गिर गया। जिसे देखकर शिवानी बेड पर बैठते हुए बोली, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे थे? शर्म नहीं आती ऐसे किसी को तारते हुए? शिवानी की बातों को सुनते ही कुशांक ने कहा, इसमें शर्माने वाली कौन सी बात है, अपनी बीवी को ही तो देख रहा था, किसी और की बीवी को तो नहीं जो मुझे शर्म आएगा। कुशांक की बातों को सुनने के बाद शिवानी ने कहा, तुम चाहे अपनी बीवी को देखो या किसी और की बीवी को, पर तुम देख क्यों रहे थे? शिवानी की बातों को सुनते ही कुशांक अचानक खड़ा हो गया और खड़ा होने के बाद वह शिवानी के हाथ पर पिंच करते हुए बोला, होश में आ जाओ बीवी की, तुम मेरी ही बीवी हो ना, अगर नहीं हो तो फिर बता दो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़कर आ जाऊंगा। ऐसे अजीबोगरीब बातें करना बंद करो, मैं तुम्हारी जैसी पागल लड़की कभी नहीं देखी है। इतना कहने के बाद कुशांक वॉशरूम की तरफ जाने लगा और वह जाते हुए बोला, मूड का सत्यानाश कर दिया इस लड़की ने, पता नहीं जिंदगी भर इसको किस तरह से झेलूंगा। कुशांक ने धीमी आवाज में अपनी बात कही थी, पर कुशांक की बातें शिवानी ने सुन लिया था, जिस वजह से वह अपने पास से ही एक तकिए को कुशांक की तरफ करने लगी, पर वह तकिया किसी और जगह पर ही जाकर लगी। फिर कुछ देर बाद कुशांक और शिवानी दोनों ही फ्रेश होकर नीचे आ गए। जैसे ही वह दोनों नीचे पहुंचे वैसे ही उन दोनों की नज़र ईशानवी पर पड़ी, जो वहां पर बैठी हुई थी और वह लैपटॉप पर कुछ काम कर रही थी।
ईशानवी को देखने के बाद कुशांक ने ईशानवी को गले लगाते हुए कहा, अच्छा हुआ बच्चा तुम यहाँ पर आ गई, तुम्हें पता है मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा याद कर रहा था और मुझे तुम्हें कुछ बताना भी है। कुशांक की बातों को सुनते ही ईशानवी धीमी आवाज़ में कुशांक से पूछने लगी, क्या हुआ रात में कुछ ज़्यादा ही परेशान तो नहीं क्या शिवानी ने जो आप उसकी शिकायत करने के लिए आए हो? जैसे ही कुशांक ने ईशानवी की बातों को सुना वैसे ही वह शिवानी के तरफ देखने लगा जो उन्हें दोनों को घर कर देख रही थी, जिसे देखने के बाद कुशांक ने ईशानवी के हाथ से लैपटॉप लिया और उसे सोफे पर रखने के बाद ईशानवी को खींचते हुए गार्डन एरिया के तरफ ले जाने लगा, जिसे देखकर सब लोग उन दोनों को ही देखने लगे। तभी गार्डन एरिया पहुंचते ही ईशानवी ने कुशांक से पूछा, क्या है भाई, आप मुझे ऐसे खींच कर क्यों लेकर आए हैं? ईशानवी के सवाल को सुनते ही कुशांक ने कहा, क्योंकि मुझे तुमसे कुछ पूछना है, इसीलिए मैं तुम्हें यहाँ पर लेकर आया हूँ। कुशांक की बातों को सुनते ही ईशानवी ने कहा, ऐसा क्या पूछना है जो आप मुझे यहाँ पर खींच कर लेकर आए हैं? ईशानवी के बातों को सुनते ही कुशांक ने पूछा, मैंने सुना कि तुम्हारे पास आरोही और उत्तम के खिलाफ कोई सबूत है जो पूरे अग्रवाल फैमिली को बर्बाद कर सकता है। अगर यह सच है तो फिर फिलहाल ऐसा कुछ मत करना जिस वजह से सब कुछ बिगड़ जाए। इसके आगे कुशांक कुछ बोल पता। तभी ईशानवी ने उसकी बातों को बीच में ही काटते हुए कहा, मैं इतनी बेवकूफ़ नहीं हूँ भाई कि मैं इतना बड़ा कांड कर दूँ। मैं बस सही मौके की तलाश में हूँ, जैसे ही मुझे मौका मिलेगा वैसे ही मैं ऐसा बार करूँगी कि दोबारा आरोही और उत्तम हमारे खिलाफ कुछ बोल ही नहीं पाएंगे। ईशानवी की बातों को सुनते ही कुशांक एविल स्माइल के साथ बोला, मुझे मेरी प्यारी बहन पर काफ़ी ज़्यादा नाश है और मुझे अच्छे से पता है कि तुम आरोही के सामने इस बार हार नहीं मानोगी, क्योंकि तुम्हें ऐसी ट्रेनिंग दी गई है कि तुम कभी भी किसी के सामने हार नहीं मानती। जब कुशांक और ईशानवी दोनों एक दूसरे से बात कर रहे थे तभी वहां पर विवान आया। विवान ने जब दोनों को हंसी मजाक करके बातें करते हुए देखा तो वह दोनों के पास आकर खड़ा हो गया और खड़े होने के बाद वह दोनों से पूछने लगा, क्या चल रहा है तुम दोनों के बीच में? सच सच बताओ कि तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है। क्या तुम दोनों कोई खुराफात करने के बारे में सोच रहे हो? अगर ऐसी बात है तो यहाँ पर कुछ ऐसा मत करना जिस वजह से बाद में मुझे संभालने के लिए दिक्कत हो जाए। वैसे भी तुम दोनों जब भी एक साथ होते हो कोई ना कोई खुराफात जरूर करते हो। विवान की बातों को सुन कुशांक ने धीमी आवाज में ईशानवी से कहा, लगता है हम दोनों के एक साथ होने की वजह से ना भाई को डर लगता है, इसलिए तो वह यहाँ पर टपक गए। कुशांक की बातों को सुन ईशानवी मुस्कुराकर कुशांक को देखने लगी। तभी वहां पर आदित्य भी पहुंच गया। आदित्य ने जैसे ही तीनों को देखा वैसे ही वह भी तीनों के सामने जाकर खड़ा हो गया और खड़ा होने के बाद वह तीनों की तरफ ऐसे देख रहा था जैसे तीनों कोई चोरी कर रहे हैं। जिसे देखने के बाद विवान ने आदित्य से पूछा, क्या है ऐसे क्यों देख रहे हो और मेरी तरफ तो ऐसे देखना भी मत, मैं कोई खुराफात नहीं करता। खुराफात करने वाले ये दोनों है, जब भी एक साथ दिखाते हैं कोई ना कोई खुराफात जरूर करते हैं। विवान की बातों को सुन आदित्य ने कहा, विवान ऐसा लगा है जैसे यहाँ पर किसी की कमी है। तभी अचानक कुशांक ने कहा, अरे गांधी जी के तीन बंदर की कमी है। कुशांक की बातों को सुन विवान ने कंफ्यूज होते हुए पूछा, गांधी जी के तीन बंदर? विवान के सवाल को सुनते ही कुशांक ने बोला, हाँ बिल्कुल, उन तीनों से आप अगर सवाल पूछेंगे तो एक बोलेगा कि मैंने कुछ नहीं देखा, और अगर आप दूसरे से सवाल पूछेंगे तो वह ये रहेगा कि मैंने कुछ नहीं सुना, और अगर आप तीसरे से कोई सवाल पूछेंगे तो वह बोलेगा कि मैं कुछ नहीं बोला। इसीलिए मैंने उन तीनों का नाम गांधी जी के तीन बंदर रख दिए।
कुशांक की बात तो सुनते ही विवान, ईशानवी और आदित्य तीनों ना चाहते हुए भी एक दूसरे के तरफ देखकर हंसने लगे क्योंकि कुशांक की बातें कुछ ज़्यादा ही फनी लग रही थी। तीनों को हंसता हुआ देख कुशांक भी तीनों के साथ हंसने लगे। जैसे ही शिवानी बाहर आई वैसे ही उसने चारों को हंसते हुए देखा, जिसे देखकर वह ध्वनि से पूछने लगी, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि वह चारों ऐसी कौन सी बात कर रहे हैं जिस पर चारों के चारों ही हंस रहे हैं? शिवानी के सवाल को सुनते ही ध्वनि चारों की तरफ देखने लगी और देखने के बाद वह मन ही मन में बोली, जरूर सारांश मेरे और शोभित के बारे में ही बात कर रहे होंगे, वैसे भी कुशांक ने तो हम तीनों का नाम गांधी जी के तीन बंदर रखे हैं तो जरूर उस बात को लेकर ही वह लोग हंस रहे होंगे। जब शिवानी ने देखा कि ध्वनि उसके सवालों का जवाब नहीं दे रही है तो वह ध्वनि की तरफ देखने लगी, जिसे देखकर शिवानी समझ गई कि ध्वनि कुछ सोच रही है तो वह ध्वनि को जोर जोर से हिलने लगी। इसके बारे में पता चलते ही अचानक ध्वनि डर के मारे भागने लगी, जिसे देख शिवानी खुद से ही बोली, अब इसे क्या हो गया है, ऐसे क्यों भाग रही है जैसे भूत देख लिया हो। इतना कहने के बाद शिवानी ध्वनि की तरफ देखने लगी जो वापस आ रही थी। तभी ध्वनि शिवानी के पास आकर बोली, या शिवानी तुमने मुझे ऐसे क्यों हिलाया, मुझे लगा कि भूकंप आया है इसलिए मैं यहाँ से भाग गई, बताओ तुमने मुझे क्यों हिलाया। ध्वनि के सवाल को सुनते ही शिवानी ने कहा, मैंने तुमसे कुछ पूछा था, तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया इसीलिए मैंने तुम्हें हिलाया था, अब बताओ कि वह लोग क्या बात कर रहे होंगे। शिवानी के सवाल को सुनते ही ध्वनि ने कहा, अब मुझे क्या पता कि चारों क्या बात कर रहे हैं, मैं थोड़ी ना उनकी आवाज़ यहाँ तक सुन सकती हूँ, मेरे पास कोई सुपर पावर नहीं है, तुम जाकर खुद ही पता कर लो। ध्वनि की बातों को सुनते ही शिवानी मुंह बनाकर ध्वनि के तरफ देखने लगी, जिसे देखने के बाद ध्वनि वहां से अंदर चली गई। वहीं दूसरी तरफ अग्रवाल फैमिली के सारे लोग इस बात से काफ़ी ज़्यादा गुस्सा थे कि शिवानी की शादी में अग्रवाल फैमिली को नहीं बुलाया था। इसके बारे में सोचते हुए उत्तम ने कहा, हमारे उनके साथ पुरानी दोस्ती थी, फिर भी कल के आए हुए फैमिली की वजह से उन्होंने हमें शादी पर नहीं बुलाया। उत्तम की बातों को सुन आरोही ने कहा, भाई शादी पर बुलाने वाली बात तो छोड़ दो, क्योंकि हम चाहते थे कि शिवानी की शादी आपसे हो पर वह तो हुआ नहीं, तो फिर उसकी शादी पर जाकर आप क्या करने के बारे में सोच रहे थे। आरोही की बातों को सुनते ही उत्तम ने कहा, तुम तो कुछ बोल ही मत, क्योंकि यह जो कुछ भी हुआ है ना वह सिर्फ तुम्हारी वजह से हुआ है, ना तो ईशानवी को सालों पहले मारती और ना वह अब बदला लेने के लिए वापस लौटती, और अगर मारना ही था तो फिर ढंग से मार देती, कम से कम वापस लौटने की उम्मीद तो नहीं होती। उत्तम की बातों को सुनते ही आरोही ने कहा, उसे सिर्फ मैं अकेले नहीं मारा है, आप तीनों ने भी मेरा साथ दिया था और वैसे भी हमने तो उसे जिंदा चला दिया था, पता नहीं किसने उसे बचाया है। तभी अचानक निहान ने कहा, वह सारी बातें छोड़ो कि उसे किसने बचाया, वह कैसे बचे, ये सोचो कि सालों बाद उसके वापस लौटते हैं। मृत्युंजय ने उस लड़की से जबरदस्ती शादी क्यों कर ली, या तो मृत्युंजय पहले से उसे जानता है या कोई ऐसी बात है जिसके बारे में हमें पता नहीं, पहले वह पता करने की कोशिश करो। निहान की बातों को सुनकर हर कोई एक दूसरे की तरफ देख रहा था, क्योंकि निहान की बातों में पॉइंट तो था। तभी कल्याणी जी ने कहा, जो भी है अब हम उस लड़की का कुछ नहीं दिखा सकते क्योंकि वह अग्रवाल फैमिली की बेटी है और साथ में अग्निहोत्री फैमिली की बड़ी बहू। तभी अचानक आरोही ने इविल स्माइल के साथ कहा, दिखा सकते हैं मॉम, और वह भी ऐसे भी कर सकते हैं कि कोई सोच भी नहीं सकता। आरोही की बातों का मतलब किसी को समझ नहीं आया, जिस वजह से सब लोग आरोही के तरफ कंफ्यूजन भरी नज़रों से देखने लगे। तभी उत्तम ने पूछा, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है आरोही, साफ साफ बताओ, ऐसे घुमा फिरा कर बात करने की जरूरत नहीं है।
उत्तम के सवाल को सुनते ही आरोही ने कहा, आपको याद है कि अग्निहोत्री फैमिली में एक और रहता है जिसकी अब तक शादी नहीं हुई है, तो हम सोच रहे हैं कि हम अब उसे फंसाएंगे और जब हम उसे परिवार में बहू बनकर जाएंगे तब पूरा परिवार सिर्फ हमारा ही साथ देगा और हम ईशानवी को उनके सामने इतना नीचे गिरा देंगे कि वह कभी उनके सामने उठ भी नहीं पाएगी। आरोही की बातों को सुनते ही अचानक कल्याणी जी के होठों पर मुस्कान आ गई और वह आरोही की तरफ देखते हुए बोली, क्या बात है, हमने तो इसके बारे में कभी सोचा भी नहीं, हमें लगता है कि तुम्हारा आइडिया बिल्कुल सही है, अगर संगम से तुम्हारी शादी होगी तो तुम कोमल को भी अपने वश में कर सकती हूँ, उसे ईशानवी के खिलाफ इतना भड़का देना कि वह कभी भी ईशानवी की बात सुने ही ना। कल्याणी जी की बातों को सुनने के बाद आरोही इविल स्माइल के साथ अग्रवाल फैमिली के सारे लोगों की तरफ देखने लगी। वहीं दूसरी तरफ अग्निहोत्री पैलेस के अंदर वसुंधरा जी और कोमल जी दोनों ही लंच की तैयारी कर रहे थे, तभी घर का बेल बचाने लगा, जिसकी आवाज़ सुनते ही कोमल जी तुरंत ही दरवाज़ा खोलने के लिए चली गई। जैसे ही दरवाजे पर कोमल जी ने आरोही को देखा वैसे ही वह मुस्कुराते हुए बोली, अरे आरोही बेटा, अच्छा हुआ तुम यहाँ पर आ गई, वैसे हम तुम्हें फ़ोन करने ही वाले थे, वह हमने तुम्हारी फैमिली को शादी पर नहीं बुलाया है ना, तो उस बात के लिए हम तुम सबसे माफ़ी मांगना चाहते थे। कोमल जी की बातों को सुनते ही आरोही ने कहा, अरे आंटी, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हमें पता है आप हमें बुलाना चाहते थे, पर बेटी के ससुराल के आगे आप मजबूर थे, पर कोई बात नहीं, हम खुद ही आप सबसे मिलने के लिए आ गए। आरोही की बातों को सुनने के बाद कोमल जी आरोही को अंदर लेकर चले आए। वही अमूल्य ने जैसे ही आरोही को वहां पर देखा वैसे ही वह तुरंत त्रिशा की तरफ देखते हुए बोला, यार मुझे समझ नहीं आ रहा कि यह लड़की अभी भी इस परिवार के पीछे क्यों पड़ी हुई है, कहीं इसकी नज़र संगम भाई पर तो नहीं है। अमूल्य की बातों को सुनते ही त्रिशा ने भी धीमी आवाज़ में कहा, आरोही चाहे कितनी भी नज़र संगम भाई पर डाल ले, पर भाई इस लड़की से शादी करेंगे जिस लड़की से शादी करने के लिए उनका दिल कहेगा। आपको तो अच्छे से पता है कि हमारे प्यारे संगम भाई किसी की बात सुनते नहीं है, सिर्फ मृत्युंजय भाई के अलावा। और अगर आरोही के दिमाग में संगम भाई को लेकर कोई प्लानिंग चल रही है तो फिर उन्हें शादी के लिए मनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। आरोही को पता ही नहीं कि वह अब किसी उलझन में उलझने की कोशिश कर रही है। त्रिशा की बातों को सुनते ही अमूल्य त्रिशा के तरफ देखने लगा, जिसे देखने के बाद अमूल्य ने आरोही की तरफ देखकर धीमी आवाज़ में कहा, तुम्हारी बात में तो दम है, लेकिन फिर भी यह आरोही अग्रवाल है, ये चाहे तो कुछ भी कर सकती है, इसीलिए हमें संभाल कर रहना होगा। अमूल्य की बातों को सुन त्रिशा ने धीमी में आवाज़ में कहा, हाँ तुम्हारी बातों में भी दम है, पर फिर भी हमें नहीं लगता कि आरोही इस बार कुछ कर पाएगी। हमें ना एक स्ट्रांग फीलिंग आ रही है कि आरोही इस बार अपने ही खेल में उलझने वाली है। जब दोनों एक दूसरे से बातें कर रहे थे तभी आरोही की नज़र उन दोनों पर पड़ी। आरोही ने जैसे ही दोनों को बातें करते हुए देखा वैसे ही वह दोनों की तरफ देखते हुए बोली, क्या हो गया यार, तुम दोनों ऐसे एक दूसरे से क्या बातें कर रहे हो, मुझे भी बताओ। आरोही की बात सुनते ही अचानक अमूल्य ने कहा, सॉरी आरोही, पर्सनल बात है, इसलिए हम तुम्हें नहीं बता सकते। इतना कहने के बाद अमूल्य और त्रिशा दोनों ही आरोही के सामने जाकर खड़े हो गए। तभी वहां पर जयप्रकाश जी आए और वह वसुंधरा जी और कोमल जी दोनों के तरफ देखते हुए पूछने लगे, कहां तक पहुंचा है तैयारियां? अरे जल्दी करो, बेटी और दामाद आने वाले होंगे।
जयप्रकाश जी की बातों को सुनते ही वसुंधरा जी ने कहा, आप ना बेटी और दामाद की फिक्र करना बंद कीजिए और बहू के बारे में पता कीजिए कहाँ है ये लड़की, सुबह से अच्छी रही मुझे। वसुंधरा जी की बातों को सुनते ही कोमल जी ने कहा, अरे भाभी वह तो शिवानी और कुशांत को लेने के लिए ही गई है भाई साहब और मुझे बात कर गई है। कोमल जी की बातों को सुनते ही वसुंधरा जी ने कहा, चलो सुकून मिला कि कम से कम हमारी बहू थी तो है, अच्छा जल्दी से जाकर बाकी तैयारी कर लो, हम किचन संभाल लेंगे। वसुंधरा जी की बातों को सुनते ही कोमल जी बाकी तैयारी करने लगे। वही आरोही सब लोगों को तैयारियां करते हुए देख रहे थे, तभी अचानक उसकी नज़र संगम पर पड़ी जो अपने कमरे से नीचे आ रहा था। शिवानी के आने की वजह से कोई भी आज ऑफिस नहीं गया था। जैसे ही आरोही ने संगम को देखा वैसे ही वह संगम की तरफ बहुत ही ध्यान से देखने लगी। आरोही की नज़रों को फॉलो करते हुए अमूल्य और त्रिशा संगम को देखने लगे, जिसे देखने के बाद दोनों ही एक दूसरे की तरफ हैरानी भरी नज़रों से देखने लगी, क्योंकि उन दोनों का शक बिल्कुल सही साबित हो रहा था। कुछ ही देर बाद वहां पर शिवानी और कुशांक भी पहुंच गए। जैसे ही वसुंधरा जी ने दोनों को देखा पैसे ही वह दोनों की स्वागत पर लग गए, जिसे देखकर शिवानी ने कहा, ये सब करने की क्या जरूरत है, पैसे हम तो घर वाले ही हैं ना, अगर कोई बाहर वाला है तो ये कुशांक है अपना, इसकी खातेदारी करो, मैं तो चली। इतना कहने के बाद शिवानी घर के अंदर चली गई। शिवानी के अंदर जाते ही कुशांक मुंह बनाकर शिवानी को देखने लगा। वही वसुंधरा जी कुशांक को भी अंदर ले जाने लगे। जैसे ही कुशांक की नज़र बैठी हुई आरोही पर पड़ी वैसे ही उसके चेहरे के भाव अचानक बदल गए। तभी मृत्युंजय और ईशानवी भी घर के अंदर आ गए। उन दोनों ने जैसे ही आरोही को देखा वैसे ही वह दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगे, जिसे देखने के बाद वसुंधरा जी ने दोनों से कहा, चलो आओ तुम दोनों भी आ जाओ, हम तुम्हारे लिए कॉफ़ी बना देते हैं। वसुंधरा जी की बातों को सुनते ही मृत्युंजय और ईशानवी दोनों ही घर के अंदर जाकर बैठ गए। दोनों ने जैसे ही कुशांत के चेहरे के भाव को देखा वैसे ही वह दोनों एक दूसरे को फिर से देखने लगे। तभी ईशानवी ने कुशांक से कहा, भाई गांधी जी के तीन बंदर कहाँ पर है, आप तो उन्हें साथ में लेकर आने वाले थे ना? ईशानवी के सवाल को सुनते ही हर कोई ईशानवी की तरफ देखने लगे। तभी कुशांक ने कहा, दोनों को कुछ काम था इसलिए दोनों तीसरे बंदर को साथ लेकर चले गए। उन्होंने कहा है कि वह आज नहीं आ पाएंगे और साथ में मुस्कान भी है, तो इसलिए तीनों बंदर क्या करेंगे तुम्हें अच्छे से पता है। कुशांत की बातों को सुनते ही ईशानवी ने कहा, अच्छा पर भाई आज तो मुस्कान की ब्लाइंड डेट थी, वह उसकी मॉम ने फिक्स करवाई थी, शायद वह काम होगा उन तीनों को। ईशानवी की बात सुनते ही कुशांक हैरान होते हुए बोला, क्या बात कर रहे हो, मुस्कान की ब्लाइंड डेट पर उसने तो हमें कुछ बताया ही नहीं है, उसने कहा बस उसे छोटी सी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। तभी अचानक वहां पर शौर्य की एंट्री होती है। जैसे ही कुशांक शौर्य को देखा है वैसे ही वह खड़ा होकर शौर्य को गले लगाते हुए बोला, कैसे हो भाई? कुशांक के ऐसे अचानक गले लगाने की वजह से शौर्य डर गया, लेकिन वह अपने चेहरे के भाव को बदलते हुए कुशांक से बोला, मैं बिल्कुल ठीक हूँ मेरे छोटे भाई, तुम कैसे हो? अभी अभी तुम लोग क्या बातें कर रहे थे मुस्कान की ब्लाइंड डेट पर? मुस्कान को तो शादी से मतलब ही नहीं था, वह तो कह रही थी कि वह शादी कभी नहीं करेगी। शौर्य की बातों को सुनते ही कुशांक ने कहा, अरे भाई ये तो कहने की बात है, और वैसे भी शिवानी ने भी पहले पहले मुझसे कहा था कि वह अपने परिवार को छोड़कर मेरे साथ शादी करके नहीं जाएगी, कर दिया ना मुझसे शादी, वैसे ही मुस्कान भी कर लेगी किसी पागल से शादी। सुशांत की बातों को सुनते ही ईशानवी कुशांत की तरफ हैरानी से देखने लगी। तभी शौर्य ने कहा, बेटा लगता है तुम्हें जल्दी घर वापस नहीं जाना है।
आप ऐसा क्यों बोल रहे हो भाई? कुशांक ने कंफ्यूज होते हुए पूछा, जिसके जवाब में शौर्य ने कहा, वह क्या है ना, अगर तुम्हारी यह बात तुम्हारी बीवी ने सुन लिया तो यहीं पर तुम्हें झाड़ू लेकर दौड़ाएगी, इसीलिए कुछ बोलने से पहले अपने आसपास देख लिया करना, वरना किसी दिन तुम्हारी सच में पिटाई होगी। शौर्य की बातों को सुनते ही कुशांक नकली हंसी हंसते हुए बोला, भाई आप भी ना शिवानी का नाम लेकर आप मुझे कितना डराते हो, पर कोई बात नहीं, मैं अपनी बीवी को संभाल लूंगा, पर आप बताओ आप कब हमें भाभी दे रहे हो? कुशांक के सवाल का जवाब देते हुए शौर्य ने कहा, अगले जन्म में, और अगर दोबारा भाभी कहा ना तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। इतना कहने के बाद शौर्य सीधा मृत्युंजय के कमरे की तरफ चला गया। वहीं कुशांक मुंह बनाकर शौर्य को देखने लगा, जिसे देख ईशानवी ने कहा, भाई आपको तो पता है ना इस शौर्य भाई को शादी जैसे रिश्ते से कोई मतलब ही नहीं है, फिर आप यही सवाल हजार बार क्यों पूछते हैं? ईशानवी की बातों को सुनते ही कुशांक ने कहा, यार मुझे भाभी चाहिए इसीलिए बोल रहा था, और रही बात शौर्य भाई की तो पता नहीं उन्हें कौन सी प्रॉब्लम है, और तुम्हें अच्छे से पता है विवान भाई की शादी के नाम से कोसों दूर भाग जाते हैं, और रही बात आदित्य भाई की, उनकी तो लव स्टोरी वही की वही ठहरी हुई है, ना वह जाकर अपनी फीलिंग्स का इजहार करेंगे और ना ही वह किसी और के साथ उसे बर्दाश्त कर सकते हैं, उनका तो मुझे कुछ समझ नहीं आता, लगता है हमें ही कुछ करना पड़ेगा। तभी ईशानवी ने कहा, अगर हम दोनों ने कुछ भी करने की कोशिश की ना तो हम दोनों को सारे के सारे मिलकर दौड़ा दौड़ा कर मारेंगे, वैसे भी हमारे भाइयों के सामने हमारी इमेज कुछ खास अच्छी नहीं है, और जब भी हम दोनों एक दूसरे के साथ बातें करते हैं तो हर किसी की शकी नज़रें हमारे ऊपर ही रुक जाते हैं। माना कि हम दोनों ने मिलकर बहुत सारे अजीबोगरीब हरकतें की है, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि हम अच्छे से बात ही नहीं कर सकते, हम हमेशा बस खुराफात करने के बारे में ही सोचते रहते हैं। ईशानवी की बातों को सुनते ही कुशांक ईशानवी के बगल में बैठ गया और बैठने के बाद बोला, तुमने बिल्कुल सही कहा, मुझे भी इस बात से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, सारे के सारे हम पर बस शक करते हैं, लेकिन उनके भी क्या गलती है, हमारे भाइयों ने हमें कई बार रंगे हाथों पकड़ा है। कुशांक की बातों को सुन ईशानवी ने मुंह बनाते हुए कहा, भाई अब जले पर नमक छिड़कने वाली बातें क्यों करते हो? ईशानवी और कुशांक की बातें बाकी सब लोग भी सुन रहे थे, पर कोई कुछ बोल नहीं रहा था, बस दोनों की बातें सुन रहे थे। तभी अचानक अमूल्य ने दोनों की तरफ देखते हुए कहा, ओह हेलो, क्या तुम दोनों यहाँ पर अपने कारनामे गिनवाने के लिए आए हो? अगर नहीं तो फिर इतने भी डिटेल में बात करने की जरूरत नहीं है। अमूल्य की बातों को सुनते ही दोनों अमूल्य की तरफ देखने लगे। फिर ईशानवी अपने कमरे में चली गई। इसके बाद कुशांक बाकी सबके साथ बातें करने लगा। वही जब से संगम ने सुना है कि मुस्कान ब्लाइंड डेट पर गई है, तब से पता नहीं उसके दिल में एक अजीब सा दर्द हो रहा था, जिस वजह से वह अपने कमरे में बैठा हुआ था। जब संगम अपने कमरे में बैठकर यही सोच रहा था कि उसे मुस्कान के किसी और के साथ ब्लाइंड डेट पर जाने की वजह से दिल में दर्द क्यों हो रहा था, तभी उसे एहसास हुआ कि उसके दरवाजे पर कोई खटखटा रहा है, जिसका एहसास होते ही वह दरवाज़ा खोलने के लिए चला गया। दरवाज़ा खोलते ही जैसे ही संगम में अपने सामने आरोही को देखा, वैसे ही वह आरोही की तरफ देखते हुए पूछने लगा, क्या हुआ, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम तो नीचे बैठी हुई थी ना?
संगम के सवाल को सुनते ही आरोही ने कहा, मैं बस सोच रही थी कि मैं तुमसे बात करूं, वैसे हम दोनों के बीच में कभी बात नहीं होती तो मैं बस बात करने के बारे में सोच रही थी। आरोही की बातों को सुनते ही संगम अपनी आंखें छोटी करके आरोही को देखने लगा, जिसे देखने के बाद वह आरोही से बोला, कोई ज़रूरत नहीं है मुझसे बात करने की और वैसे भी मुझे अच्छे से पता है कि तुम्हारा इरादा क्या है, इसलिए अच्छा होगा कि तुम यहाँ से चली जाओ। इतना कहने के बाद संगम ने आरोही के मुंह पर ही दरवाज़ा बंद कर दिया, जिसे देखकर आरोही को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा रहा था और वह दांत पीसकर पैर पटकते हुए वहां से चली गई। वही त्रिशा और अमूल्य दोनों ही कुछ दूरी पर से आरोही और संगम की बातों को सुन रहे थे, जिसे सुनने के बाद अचानक अमूल्य ने कहा, ये हुई ना हमारे भाई वाली बात, वैसे मुझे तो पहले से ही पता था कि आरोही को संगम भाई से यही सारी बातें सुनने को मिलेगा। अमूल्य की बातों को सुनते ही त्रिशा ने कहा, हाँ मुझे भी पता था कि ऐसा ही कुछ होने वाला है, पर फिर भी मैं अपनी आंखों से देखना चाहती थी, अब जब देख लिया है तो एक सुकून मिल रहा है। इतना कहने के बाद दोनों ही एक दूसरे की तरफ मुस्कुराकर देखने लगे। कुछ देर बाद सब लोग एक दूसरे के साथ बैठकर लंच करने लगे, जिसे देखकर आरोही वहां से जाने के लिए उठी। तभी कोमल जी ने कहा, अरे आरोही बेटा तुम कहाँ जा रही हो, हमारे साथ लंच करो फिर चली जाना। कोमल जी की बातों को सुनते ही आरोही ने कहा, अरे नहीं नहीं आंटी, मैं आपकी फैमिली के बीच में क्या करूंगी, आप लोग अपना लंच एंजॉय कीजिए, मैं आप सबसे बाद में बात करूंगी। इतना कहने के बाद वह वहां से जाने लगी, पर वह जिस तरह से जा रही थी उसे देखकर ऐसा ही लग रहा था कि अगर दोबारा किसी ने उसे रोकने के लिए कहा तो वह रुक जाएगी, पर इस बार किसी ने उसे रोकने के लिए कहा ही नहीं, इसीलिए वह भी गुस्से में वहां से चली गई। रात का वक्त, ध्वनि आज अपने भाई से मिलने के लिए आई थी, जिससे मिलने के लिए उसे काफ़ी दिन इंतजार करने पड़ते थे। जैसे ही वह अपने भाई से मिलने के लिए पहुंची वैसे ही उसने देखा कि उसके भाई के साथ उसका एक दोस्त भी है, जिसे देखते ही वह समझ गई कि उसके भाई ने ऐसे अचानक उससे मिलने की जिद क्यों की थी। ये बात समझ में आने के बाद भी ध्वनि अपने भाई से मिलने के लिए उसके सामने जाकर बैठ गई। पहले तो ध्वनि अपने भाई संक्षिप्त से बहुत ही प्यार से मिली, फिर उसके भाई संक्षिप्त ने अपने दोस्त अक्षर से मिलते हुए कहा, ध्वनि यह अक्षर है मेरा दोस्त, वह तुमसे कुछ बात करना चाहता था, इसलिए तुम दोनों थोड़ी देर तक बात करो, तब तक मैं बाहर होकर आता हूँ। संक्षिप्त की बातों को सुनते ही ध्वनि को ना चाहते हुए भी उसके दोस्त अक्षर से बात करने के लिए वहीं पर बैठना पड़ा। संक्षिप्त के बाहर जाते ही अक्षर ने पूछा, वैसे मैंने सुना है कि तुम अपने बेस्ट फ्रेंड की फैमिली के साथ ज़्यादा वक्त रहती हो और उसी के साथ तुमने पढ़ाई कंप्लीट की है। अक्षर के सवाल का जवाब देते हुए बोली, हाँ संक्षिप्त भाई के अलावा मेरी बेस्ट फ्रेंड ईशानवी की फैमिली ने ही मेरा बहुत सपोर्ट किया और उन्होंने ही मैं ही पढ़ाई का पूरा खर्च भी उठाया, इसीलिए मैं ज़्यादा वक्त उन्हें के साथ रहती हूँ। ध्वनि के जवाब को सुनने के बाद अक्षर ने ज़्यादा कोई सवाल नहीं पूछा, लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ बातें करते हुए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो चुके थे, इसीलिए ध्वनि को अब अक्षर से बात करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। लेकिन जब दोनों एक दूसरे से बात कर रहे थे तभी अचानक किसी की नज़र उन दोनों पर पड़ी, जिसे देखने के बाद उसकी आंखें गुस्से से लाल होने लगी और वह गुस्से भरी निगाहों से अक्षर और ध्वनि दोनों को बात करते हुए देख रहा था। अक्षर और संक्षिप्त से मिलने के बाद ध्वनि जब वापस बाहर निकाल कर गई वैसे ही उसके सामने एक गाड़ी आकर रुकी। गाड़ी को देखते ही वह काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गई। तभी गाड़ी के अंदर बैठे हुए शख्स को देखकर तो वह बर्फ की तरह जम गई। तभी गाड़ी के अंदर से आवाज आई, बैठो गाड़ी में, मैं तुम्हें घर ले चलूंगा। ध्वनि के सामने और कोई नहीं था बल्कि आदित्य बैठा हुआ था। आदित्य को देखते ही और आदित्य की बातों को सुनते ही ध्वनि तुरंत ही गाड़ी के अंदर बैठ गई। ध्वनि के गाड़ी के अंदर बैठने ही आदित्य गाड़ी चलाने लगा। आदित्य गाड़ी बहुत ही ज़्यादा स्पीड चल रहा था, जिस वजह से ध्वनि काफ़ी ज़्यादा परेशान नजर आने लगी, लेकिन वह आदित्य से कुछ बोल भी नहीं पा रही थी, इसलिए वह बस खामोशी से बैठी हुई थी। लेकिन जब ध्वनि को एहसास हुआ कि आदित्य से घर ले जाने की बजाय कहीं और ही लेकर जा रहा था तो वह आदित्य से सवाल पूछना चाहती थी कि आदित्य उसे कहाँ लेकर जा रहा है, पर आदित्य के चेहरे के भाव को देखते ही उसके सवाल तो उसके गले में ही अटक चुके थे, वह कुछ बोल भी नहीं पा रही थी। लेकिन उसे काफ़ी ज़्यादा घबराहट हो रही थी, इसीलिए वह म्यूज़िक ऑन करने लगी। जैसे ही ध्वनि ने म्यूज़िक ऑन किया वैसे ही एक रोमांटिक सा सॉन्ग प्ले होने लगा, जिसे सुनते ही ध्वनि फटाफट म्यूज़िक ऑफ करने की कोशिश करने लगी। लेकिन तभी आदित्य ने ध्वनि के हाथ को पकड़ लिया और वह ध्वनि के तरफ देखते हुए बोला, गाने में क्या प्रॉब्लम है जो तुम बंद कर रही हो? आदित्य के सवाल को सुनते ही ध्वनि थोड़ा सा हकलाते हुए बोली, वह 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 हमें लगा कि आपको ये गाना बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, इसलिए हम बंद कर रहे थे, अगर आपको गाना सुनना है तो हम बंद नहीं करेंगे। इतना कहने के बाद ध्वनि अपने हाथ को आदित्य के हाथ से चुरा कर पीछे खींचने लगी, पर आदित्य ने ध्वनि के हाथ को इतनी जोर से पकड़ा था कि वह चाहकर भी आदित्य के हाथ से खुद के हाथ को चुरा नहीं पा रही थी, इसलिए वह आदित्य की तरफ कंफ्यूज भरी नज़रों से देखने लगी, जिसे देखते ही आदित्य ने ध्वनि के हाथ को छोड़ दिया, जिस वजह से ध्वनि अपने हाथ को पीछे खींच लेती है। अब ध्वनि कुछ भी बोलने की हिम्मत नहीं कर रही थी और ना ही कुछ करने की, वह बस चुपचाप बैठी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे उसने बोलना बंद कर दिया हो। तभी अचानक आदित्य ने गाड़ी रोक दी। गाड़ी के रोकने के साथ ही ध्वनि बाहर की तरफ देखने लगी। बाहर के नज़ारे को देख ध्वनि काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गई, क्योंकि उसके सामने एक फूलों का गार्डन था जहां कई तरह के फूल लगे हुए थे और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लग रहे थे, जिसे देखने के बाद ध्वनि तुरंत ही गाड़ी से बाहर निकाल कर जाने लगी और गाड़ी से बाहर निकालने के बाद वह अपने सामने के नज़ारे को देख काफ़ी ज़्यादा खुश हो रही थी। उसके चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान आ चुकी थी। तभी आदित्य उसके बगल में आकर खड़ा हो गया और वह भी ध्वनि के साथ खड़े होकर सामने के नज़ारे को देखने लगा। तभी अचानक ध्वनि ने कहा, ये बहुत खूबसूरत है, मैं आपसे पहले ऐसा नज़ारा कभी नहीं देखा। तभी आदित्य ने कहा, हाँ ये सच में बहुत खूबसूरत है, मैं यहाँ पर तब आता हूँ जब मैं किसी बात को लेकर परेशान होता हूँ। आदित्य की बातों को सुनते ही ध्वनि कंफ्यूज होकर आदित्य की तरफ देखते हुए बोली, क्या कहा आपने? आप जब भी परेशान होते हैं तब आप यहाँ पर आते हैं, शायद आप भूल चुके हैं कि आपको इंडिया आए हुए ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है, आप बचपन से ही बैंकॉक में बड़े हुए हैं। ध्वनि की बातों को सुनते ही आदित्य ने ध्वनि की तरफ देखते हुए कहा, मेरा मतलब यह है कि मैं जब से इंडिया आया हूँ तब से जब भी परेशान होता हूँ यहाँ आ जाता हूँ। आदित्य की बातों को सुनते ही ध्वनि चुपचाप बस खड़ी होकर आदित्य को देखने लगी। कुछ देर तक आदित्य को देखने के बाद वह सामने देखने लगी। तभी अचानक ध्वनि का फ़ोन बचाने लगा। जैसे ही ध्वनि ने फ़ोन स्क्रीन पर अक्षर नाम फ्लैश होते हुए देखा वैसे ही वह फ़ोन उठाते हुए बोली, मैं आपसे बाद में बात करूंगी, मैं अभी बाहर हूँ।
फ़ोन की दूसरी तरफ से जैसे ही अक्षर ने ध्वनि की बातों को सुना वैसे ही वह बोला, कोई बात नहीं, तुम घर जाने के बाद मुझे एक मैसेज कर देना, मैं तुम्हें तुरंत फ़ोन करूंगा। इतना कहने के बाद अक्षर दोबारा बोला, अच्छा तुम किसके साथ बाहर हो? अक्षर के सवाल का जवाब देते हुए ध्वनि ने कहा, अपने एक भाई के साथ, मैं आपको बाद में फ़ोन करती हूँ। इतना कहते हैं ध्वनि ने कॉल कट कर दिया। ध्वनि की बातों को सुन आदित्य जो शांत खड़ा हुआ था वह तिरछी नज़रों से ध्वनि को देखने लगा, जिसे देखने के बाद वह सामने की तरफ देखने लगा। रात का वक्त, ईशानवी को एक इंपॉर्टेंट काम था जिस वजह से वह एक नाइट क्लब के अंदर सारांश और ध्वनि से मिलने के लिए आई थी। जैसे ही ईशानवी ने दोनों को देखा वैसे ही वह दोनों के सामने जाकर बैठ गए और बैठने के बाद दोनों से बोली, क्या तुम दोनों काम किसी और जगह नहीं रख सकते हो जो हमेशा यहाँ रखने की कोशिश करते हो? नाइट क्लब कोई काम करने की जगह होती है क्या? ईशानवी की बातों को सुनते ही ध्वनि ने कहा, अगर शिकायत करना है तो अपने भाई से शिकायत कर, क्योंकि ऐसी जगह हमेशा वही ढूंढता है, क्योंकि उसे तो नॉर्मल और शांत जगह कभी पसंद ही नहीं आते। इतना कहने के बाद ध्वनि सारांश की तरफ देखने लगी, जिसे देखने के बाद सारांश ध्वनि और ईशानवी दोनों को ही देखे जा रहा था। जिस नाइट क्लब में तीनों मीटिंग करने के लिए आए थे उसी नाइट क्लब में एक तरफ अक्षर आया था और दूसरी तरफ आदित्य जो किसी बिजनेस के सिलसिले में वहां पर आया था। आदित्य की नज़र पहले ध्वनि पर नहीं पड़ती है बल्कि अक्षर की नज़र ध्वनि पर पड़ी, जिसे देखते ही वह तुरंत ध्वनि के पास जाकर खड़ा हो गया। अक्षर को अचानक अपने सामने देख ध्वनि ने कहा, अक्षर आप यहाँ पर क्या आपको कोई काम था? ध्वनि के सवाल को सुनते ही अक्षर ने कहा, हाँ मुझे काम तो था, पर मैं तुम्हारे साथ बात करने के लिए हमेशा फ्री हूँ। इतना कहने के बाद अक्षर ध्वनि के तरफ मुस्कुरा कर देखने लगा। ध्वनि भी अक्षर की बातों को सुन मुस्कुरा रही थी। दोनों जब एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुरा रहे थे तभी उन दोनों पर किसी की नज़र पड़ी, जिसकी नज़र पड़ते ही वह गुस्से में आग बबूला होने लगा। तभी ईशानवी और सारांश की भी नज़र ध्वनि और अक्षर पर पड़ी। अक्षर को देखते ही सारांश ने ईशानवी से पूछा, वह लड़का कौन है जो ध्वनि के साथ है, क्या तुम्हें पता है? सारांश के सवाल को सुनते ही ईशानवी ने सारांश के तरफ देखते हुए कहा, क्या मैं उस लड़के को जानती हूँ जो तुम मुझे ये सवाल पूछ रहे हो? अगर मुझे पता होता तो मैं खुद यहाँ पर हैरान होकर खड़ी नहीं रहती। ईशानवी की बातों को सुनते ही सारांश अचानक दूसरी तरफ देखने लगा। तभी सारांश की नज़र आदित्य पर भारी, जिसे देखते ही वह अचानक बोला, आदि भाई। सारांश की बात सुनते ही ईशानवी भी सारांश की नज़रों को फॉलो करते हुए आदित्य की तरफ देखने लगी। जैसे ही ईशानवी ने आदित्य को देखा वैसे ही वह दोबारा ध्वनि को देखने लगी। वह कुछ देर तक ऐसे ही ध्वनि और आदित्य दोनों को ही देखे जा रही थी। तभी ईशानवी को एहसास हुआ कि आदित्य के चेहरे के भाव कुछ ज़्यादा ही अजीब है, जिसे देखने के बाद वह मन ही मन में बोली, पता नहीं आदि भाई के दिमाग में क्या चल रहा है, वह ऐसे ध्वनि को देख रहे हैं जैसे वह अभी के अभी ध्वनि को खा जाएंगे। अगर ध्वनि को पता चला कि उसे आदि भाई देख रहे हैं तो पता नहीं वह कैसे रिएक्ट करेगी। जब वह ये सारी बातें सोच रही थी तभी अचानक ध्वनि की भी नज़र आदित्य पर पड़ गई। जैसे ही वह आदित्य को देखने लगी वैसे ही उसे तो 440 वोल्ट का झटका लगा, क्योंकि उसने सोचा नहीं था कि आदित्य उसे बहुत देर से देख रहा होगा और उसने कभी यह बात नहीं सोची थी कि आदित्य वहां पर हो सकता है। आदित्य की नज़रों को देख ध्वनि एक पल के लिए घबराने लगी, क्योंकि आदित्य जिस तरह से देख रहा था उसे देखकर तो यही लग रहा था कि अभी के अभी आदित्य ध्वनि को खा जाएगा।
ये सारी चीज़ देखने के बाद सारांश और ईशानवी सीधा ध्वनि के पास जाने लगी। जैसे ही ध्वनि ने उन दोनों को देखा वैसे ही वह एक सुकून की सांस लेते हुए ईशानवी के गले लगाकर बोली, यार तेरा भाई मुझे ऐसे क्यों देख रहा है? मैंने कोई गुनाह तो नहीं कर दिया है ना जो वह मुझे ऐसे देख रहा है। ध्वनि की बातों को सुनते ही ईशानवी ने कहा, नहीं तूने गुनाह से भी बड़ा गुनाह कर दिया, तूने किसी और लड़की से बात करने की हिम्मत की, तुझे याद है इंडिया आने से पहले आदि भाई ने तुझे कौन सी धमकी दी थी? ईशानवी की बात सुनते ही ध्वनि उस दिन को याद करने लगी जिस दिन आदित्य ने उसे धमकी दी थी। फ्लैशबैक। जब ध्वनि बैंकॉक से इंडिया आने की तैयारी कर रही थी तभी अचानक ध्वनि आदित्य से टकरा गई, जिस वजह से वह नीचे फर्श पर गिर गई। लेकिन तभी आदित्य ने अपने हाथ को आगे बढ़ते हुए कहा, चलो उठो, मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। आदित्य की बातों को सुनने के बाद ध्वनि आदित्य के हाथ को पकड़कर उठ गई। जब वह आदित्य के हाथ से खुद के हाथ को चुराने की कोशिश करने लगी तभी आदित्य ने कहा, बैंकॉक से इंडिया जा रही हो पर याद रखना किसी भी लड़के को अपने करीब मत आने देना, अगर मैं तुम्हें किसी और लड़के के साथ देखा तो उस दिन मैं क्या करूंगा मुझे भी नहीं पता।